हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबका इतना शुक्रिया, इतना शुक्रिया कि आपकी वीडियो से इतनी मोटिवेशन मिलती है ना। आज एक दोस्त की वीडियो देखी और वहाँ से इंस्पायर होके मैंने अपनी ये recipe बनाने का सोचा। हालांकि मैंने जो बनाया शुरू में वो मेरा ये है, मैंने ये अपने लिए पहले भी बहुत बार पोस्ट कर चुकी हूँ। ये avocado, अनियंस और tomato और धनिया और हरी मिर्च से गुआकामोल डिश जो है वो बनाते हैं और इनके साथ ये टोर्टिया चिप्स हैं, तो इनको डिप करके खाते हैं, बहुत टेस्टी बनती है। अब थोड़ी सी ये बची थी तो हमारी दोस्त ने कुछ और बनाया, लेकिन उनसे इंस्पायर होके मैं क्या करने जा रही हूँ, मैंने एक स्लाइस ब्रेड की ली, उसको थोड़ा सा टोस्टर में मैंने toast कर लिया, क्योंकि ये साइड जो है ये तो जाएगी हमारे यहाँ frying pan में, जिसमें मैंने हल्का सा घी लगा दिया, और यहाँ इसके ऊपर मैं पहले लगाने वाली हूँ ये हमारी चटपटी सॉस। ये tomato सॉस नहीं है, ये जो बाज़ार से हमारी वो आती है ना, इंडिया से आती हैं, जिसमें काफ़ी मिर्ची वगैरह और ये वो होता है, वो सब चीज़ें डाली हुई हैं। तो पहले इसके ऊपर मैं वो सॉस डालूंगी, उसके बाद मैं चीज़ डालूंगी, तो देखते जाइए। तो जी मैंने अपने toast के ऊपर ये सॉस स्प्रेड कर ली है। अब मैं इसके ऊपर चीज़ डालूंगी। हालांकि मुझे चीज़ से थोड़ी सी एलर्जी है, मैं चीज़ इवन पिज़्ज़ा भी मंगाती हूँ ना तो चीज़ के बगैर मंगाती हूँ। आप सोचोगे फिर पिज़्ज़ा क्या रह गया उसमें, पिज़्ज़े में बस वो ही रहता है, सब्जियाँ और सॉस, क्योंकि चीज़ इतना सूट नहीं कर रहा है। काफ़ी सालों से, पहले तो बहुत खाती थी मैं, ऐसे toast बना बना के बहुत खाती थी, लेकिन अब बॉडी चेंज हो गई है, तो इसलिए इतना चीज़ काफ़ी है, नहीं तो फिर बाद में अगर टमी अपसेट होगी तो कोई फ़ायदा नहीं है। अब इसको उठा के मैं frying pan में रखती हूँ। तो आहिस्ता से उठाया और इसको हमने रख दिया यहाँ पे frying pan में। अब हम बाकी का चीज़ जो है वो भी डाल ही देते हैं, क्योंकि हो सकता है मैं किसी के साथ शेयर कर लूँ। और फिर अब इसके ऊपर हम दे देते हैं ढक्कन, ताकि वो स्टीम से चीज़ जो है मेल्ट हो जाएगा। और इसको हल्के सेक पे हम बनाते हैं।
तो फ्रेंड्स, हमारा चीज़ यहाँ पे मेल्ट हो चुका है और दूसरी साइड से नाइस एंड टोस्टेड toast बन गया है। थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था टोस्टेड, लेकिन कोई बात नहीं, चलता है। अब इसके ऊपर मैं ये वाला गुआकामोल जो है वो स्प्रेड करूँगी। तो इसको स्प्रेड करने के लिए हम ऐसे इसके ऊपर रखेंगे और इसको ऐसे स्प्रेड कर देंगे। और गर्मा गर्म काइंड ऑफ जैसे पिज़्ज़ा है, पिज़्ज़ा में भी हरी मिर्च, धनिया और ये वो सब कुछ, टमाटर, अनियन सब डले होते हैं। तो ये है जी avocado के साथ एक रियली नाइस डिश आपकी, जो कि बहुत हेल्दी है। अब इसको मैं काट देती हूँ और यमी यमी खा लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रहा हमारा आज का न्यू सैंडविच क्रिएशन जो हमने बनाया है। आपको कैसे लगा देख के बताइए और ख़ुद भी ट्राई करिए और उसके बाद हमें बताइए कि आपको कैसा लगता है। मुझे पता है कि इंडिया पाकिस्तान में avocado मुश्किल मिलते हैं या बहुत ज़्यादा महंगे मिलते हैं, लेकिन एक बार आप avocado खाएंगे ना तो आप चाहेंगे कितना भी महंगा हो और उसके हेल्थ बेनिफिट बहुत हैं, तो आप ज़रूर उसको खाएंगे। तो ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। Bye for now.